राधे राधे, जय श्री कृष्णा। आप सभी को माघ मास की ढेरों शुभकामनाएं। आइए अब हम माघ मास का छठे अध्याय से लेके दसवें अध्याय तक का महात्म्य सुनते हैं। सबसे पहले हम माघ मास का छठा अध्याय सुनते हैं। दत्तात्रेय जी आगे बोले कि हे राजन, अब मैं तुम्हें एक और पूर्वकालीन इतिहास सुनाता हूँ। हे राजन, पहले सतयुग में निषद नगर में कुबेर के सदृश धनी हेमकुंडल नाम का एक वेश्य रहता था। वह उत्तम कुल में उत्पन्न सत्क्रिया करने वाला, देवता, ब्राह्मण और अग्नि का पूजन करने वाला था। वह खेती तथा विशेषकर खरीदा और बेची का व्यापार करता था। गाय, घोड़े, भैंस आदि पशुओं के पालन में वह हमेशा लीन रहता था। दूध, दही, मट्ठा, गोमैत्रण, लकड़ी, फल, मूल, नमक, पीपल, साग, तेल अनेक प्रकार के वस्त्र, धातु, गुड़, खांड आदि के व्यापार से उस वेश्या ने आठ करोड़ असरफियां इकट्ठी कर ली। एक दिन उसका बुढ़ापा आ गया। बुढ़ापा आने पर वह मनी मन सोचने लगा कि यह संसार तो क्षणिक मात्र है, मैंने पूरी उम्र सिर्फ धन ही कमाया है, मुझे कुछ पुण्य का कार्य करना चाहिए। तब उसने अपने इकट्ठे किए हुए धन के छठे भाग से धर्म के कार्य किए, विष्णु मंदिर बनवाए, शिवालय आदि बनवाए, समुद्र के सदृश कुएं, तालाब, बावड़ी, सरोवर खुदवाए, बैर, पीपल, आम, कंकोल, जामुन, नीम आदि के वृक्ष तथा पुष्प वाटिका लगवाए। सूर्य उदय से सूर्यास्त तक वह दान करने लगा। नगर के बाहर चारों ओर उसने सुंदर प्याऊ लगवाई, छायादार वृक्ष लगवाए। दत्तात्रेय जी आगे बोले कि हे राजन, पुराणों में जो प्रसिद्ध दान थे उसने वे सभी दान किए। उसके बाद वह पापों का प्रायश्चित कर देवता तथा अतिथि पूजन भी करने लगा। इस तरह सदाचार करते हुए उसके दो पुत्र पैदा हुए, जिनमें एक का नाम कुंडल और दूसरे का नाम विकुंडल रखा। उसके कुछ समय के बाद वह वेश्या अपने लड़कों के ऊपर गृहस्थी का सारा भार छोड़कर सम तपस्या करने के लिए घने वन में चला गया। गोविंद की तपस्या में उसने अपने शरीर को कृशकाय कर लिया और एक दिन विष्णुलोक को प्राप्त हो गया। तब हे राजन, उसके दोनों पुत्र रूप और धन के मद से अभिमानी होकर दुशील व्यसनों में लीन रहने लगे, धर्म रहित कार्य करने लगे। अपनी माता, गुरुजनों और अपने परिवार के वृद्धजनों का कहना मानना छोड़ दिया। पिता के मित्रों का बहिष्कार करने लगे। अधर्म में तल्लीन होकर पर स्त्रीगामी हो गए।
वीणा आदि बजाना, गीत रंग में फंसकर सदैव सैकड़ों वेश्याओं के साथ नाच गान करने लगे, धन का दुरुपयोग करने लगे, खुशामदी, ज्वारी, पहलवान और धूर्तों की संगति में रहने लगे। अच्छे वस्त्र पहनकर, कस्तूरी का तिलक लगाकर, फूल माला और मोतियों का हार धारण किए हुए ये दोनों घोड़ा, हाथी, रथ इत्यादि पर चढ़कर पिता के धन को लुटाकर नष्ट करने लगे। प्रतिदिन भोग विलास में लीन होकर अपने सुंदर घर में रहते थे। इन दोनों ने कुपात्रों पर ही सारा धन खर्च कर दिया। धन का कभी सदुपयोग नहीं किया, न कभी गरीबों को धन बांटा, न ही ब्राह्मणों के मुख से हवन आदि करवाया, न कभी विष्णु भगवान की इन दोनों ने पूजा करी। इस प्रकार थोड़े ही दिनों में उसके पिता का एकत्र किया हुआ सारा धन खत्म हो गया। जब सारा धन खत्म हो गया, खाने पीने को कुछ नहीं बचा, तो भूख और प्यास से व्याकुल होकर वे शोक में पड़ गए। जब उनके पास और कोई भोजन का उपाय नहीं बचा तो वे चोरी चकारी करने लगे। तब उनके सगे संबंधियों, भाई बंधुओं ने उन्हें घर से निकाल दिया। घर से निकाले जाने के बाद वे घने वन में रहने लगे। दिन में वे नगर में आकर चोरी करते, लोगों से धन उधार लेने लगे और रात्रि में पुनः घने वन में जाकर रहने लगे। वहां पर ये दोनों मूर्ख अपने तीक्ष्ण बाणों से पक्षियों, वाराह, रोहित, मृग, खरगोश, शल्लक, गोधा आदि हिंसक पशुओं को मारकर खाने लगे और वे बड़े बलवान भीलों के साथ रहकर सदैव शिकार करने लगे। इस प्रकार मांस मदिरा का वे सेवन करने लगे। ये दुष्ट पापी एक समय किसी पर्वत पर गए। हे राजन, उनमें से बड़े भाई को तो शेर ने खा लिया और छोटे को सांप ने डस लिया। एक ही दिन दोनों भाइयों की मृत्यु हो गई। तब यमदूत इन दोनों को यमलोक में ले गए और वहां जाकर यमराज से कहा कि हे यमराज जी, हम आपकी आज्ञा से इन दोनों पापियों को लेकर आए हैं। अब आप आज्ञा दीजिए, इन दोनों महापापियों को क्या दंड देना है। पूर्व अध्याय में हमने कुंडल और विकुंडल की कथा सुनी थी, उसी के आगे का भाग हम इस अध्याय में सुनेंगे। वेश्यापुत्र विकुंडल और देवदूत का संवाद इस अध्याय में आएगा। दत्तात्रेय जी आगे बोले कि जब यमदूत कुंडल और विकुंडल को पकड़कर यमराज के पास लेकर के गए तो यमराज ने चित्रगुप्त जी से कहा कि हे चित्रगुप्त जी, इन दोनों के कर्मों का लेखा जोखा पढ़कर सुनाइए। तब चित्रगुप्त जी द्वारा उन दोनों का लेखा जोखा पढ़कर यमराज को सुनाया गया।
उन दोनों के कर्मों का लेखा जोखा पढ़कर यमराज ने दूतों को आज्ञा दी कि एक को तो घोर नरक में ले जाओ जहां कठिन वेदना इसे भोगनी पड़ेगी, और दूसरे को स्वर्ग में ले जाओ जहां यह उत्तम भोगों को भोगेगा। तब यमराज की आज्ञा पाकर दूतों ने ऐसा ही किया। तब बड़े भाई को तो यमराज की आज्ञा से रौरव नरक में फेंका गया जहां घोर कष्ट उसे भोगने थे, और छोटे भाई को दूत स्वर्ग में लेकर जाने लगा। तब दूत छोटे भाई से सुंदर वचन में कहने लगा कि हे विकुंडल, तुम मेरे साथ स्वर्ग में चलकर अपने कर्मों से किए हुए दिव्य भोगों को भोगो। यह सुनकर विकुंडल अपने हृदय में आश्चर्यचकित होकर विचार करने लगा कि किस कारणवश मुझे स्वर्ग का वास मिला। तब विकुंडल दूत से पूछने लगा कि हे दूत, मैं तुमसे संदेहवश एक बात पूछना चाहता हूँ, तुम कृपा करके मुझसे कहो। हम दोनों भाइयों ने एक ही कुल में जन्म लिया और हम दोनों भाइयों ने बराबर से ही समान कार्य किए और हमारी मृत्यु भी एक ही दिन एक ही समान हुई तथा यमराज के दर्शन भी हम दोनों ने साथ ही किए। तब किस कारण मेरे बड़े भाई को नरक में फेंका गया और मुझे स्वर्ग का सुख मिल रहा है? विकुंडल के ऐसा पूछने पर यमदूत कहने लगा कि हे विकुंडल, जिस प्रकार एक वृक्ष पर अनेक प्रकार के पक्षियों का आवागमन होता है, उसी प्रकार इस संसार में पुत्र, पत्नी, बहन, भाई, माता, पिता आदि का जन्म के कारण समागम होता रहता है। हे वैश्य, मैं प्रेम पूर्वक तुमसे सच कहता हूँ, मनुष्य का जन्म तो सिर्फ कर्मफल भोगने को ही होता है। पृथ्वी पर मनुष्य को जो जो पूर्व भावित कर्म करता है वह अपने किए हुए अच्छे बुरे कर्म का फल समय समय पर बार बार भोगता है। जो जैसा कर्म करता है वैसा ही फल वह भोगता है। यह पूर्व जन्म के कर्म फलों का ही योग होता है। कभी भी कोई भी मनुष्य दूसरे किसी के किए हुए कर्म का फल नहीं भोगता। पूर्व जन्म के कर्म फल के कारण ही तुम्हारा भाई अत्यंत पापों से ग्रसित घोर नरक में गया है। पूर्व जन्म के कर्म फल के कारण ही तुम्हारा भाई अत्यंत पापों से ग्रसित घोर नरक में गया है और पूर्व जन्म के कर्म फल के कारण तुम धर्मात्मा सदैव स्वर्ग को प्राप्त करते हो। एक ही कर्मकर्ता अपने किए हुए शुभाशुभ कर्म को बार बार भोगता है, कोई किसी के कर्म को प्राप्त नहीं होता। विकुंडल ने कहा कि मैंने भी इस जन्म में पाप ही पाप किए थे, पुण्य तो लेश मात्र भी नहीं किया। हे देवदूत, मैं अपने पुण्य को नहीं जानता, यदि तुम जानते हो तो कृपा करके मुझसे कहो।
तब देवदूत बोला कि हे वैश्य सुनो, जो पुण्य तुमने किया है मैं वह भली प्रकार जानता हूँ, तुम नहीं जानते। हर मित्र का पुत्र सुमित्र वेद पाठी ब्राह्मण था। यमुना जी के दक्षिण तट पर उसका आश्रम था। हे वैश्य, उसकी तुमसे मित्रता हो गई थी। उसके सत्संग के प्रभाव से तुमने दो माघ मास में सब पापों को दूर करने वाली शुभ निर्मल यमुना जी के जल में स्नान किया था, जिससे हे वैश्य श्रेष्ठ, एक बार का स्नान करने से तुम्हारे सारे पाप दूर हो गए और दूसरी बार का स्नान करने से तुम्हें स्वर्ग सुख प्राप्त हो रहा है। तुम इस पुण्य के प्रभाव से स्वर्ग में चिरकाल तक आनंद सुख भोगोगे और तुम्हारा भाई नरक में यम की यातना के दुख भोगेगा। असी पत्थरों से काटा जाएगा, मुगदरों से मारा जाएगा, पत्थरों की मार से चूर्ण बनाया जाएगा, अंगीरों में भुना जाएगा। दत्तात्रेय जी आगे बोले कि इस तरह दूत की बात सुनकर विकुंडल अपने भाई के दुख से दुखी हो गया, उसका शरीर पुलकायमान हो गया। तब वह दीनता पूर्वक अत्यंत दुखी होकर मधुर वाणी से देवदूत से बोला कि सत्पुरुषों के साथ सात पग चलने से मित्रता हो जाती है, अतः मैं उसी मित्रता के भाव से मैं तुमसे कुछ बात पूछना चाहता हूँ। हे सर्वज्ञ, मैं तुमसे कुछ बात पूछना चाहता हूँ, तो कृपा करके मुझसे कहो कि किस कर्म से मनुष्य यमलोक को नहीं देखता, अर्थात बुरी गति को प्राप्त नहीं होता। कृपया करके मुझे विस्तार से सुनाइए। यमदूत विकुंडल से बोला कि हे सौम्य, तुमने बहुत अच्छा प्रश्न पूछा है। तुम इस समय पाप रहित हो। शुद्ध हृदय वाले व्यक्ति की कल्याण मार्ग में वृद्धि होती है। यद्यपि पराई सेवा में तत्पर होते हुए भी मैं तुम्हारे प्रेम के कारण तुमसे यथा बुद्धि कहता हूँ। सब अवस्थाओं में मन, कर्म या वाणी से जो दूसरों को दुख नहीं देते वे यमलोक में नहीं जाते। प्राणियों की हिंसा करने वाले मनुष्य वेद, दान, तप, यज्ञ से भी किसी प्रकार उत्तम गति को प्राप्त नहीं करते। यमदूत विकुंडल से आगे बोला कि हे विकुंडल, ऋषि मुनियों ने कहा है कि अहिंसा ही सबसे बड़ा धर्म, तप और दान है। दयालु मनुष्य मच्छर, डांस, खटमल, लीख, जुआ आदि जंतुओं की भी अपने ही समान रक्षा करते हैं। ऐसे मनुष्य जलते अंगारों से व्याप्त दुर्गम पथ को और प्रेतों की तरंग वाली यमयातना को नहीं देखते। जो मनुष्य अपने भोजन के हेतु जल और थल के जीवों को मारते हैं, वे कालसूत्र नाम के नरक में दुर्गति को पाते हैं और अपने ही मांस को खाने वाले बनते हैं। पी व लोहू पीते हैं तथा कीचड़ में औंधे मुंह पड़े रहते हैं, जहां उन्हें कीड़े मकोड़े काटते रहते हैं। अंधेरे में एक दूसरा एक दूसरे को घातक होकर परस्पर खाते रहते हैं और घोर शब्द करते हुए एक कल्प तक वहीं पड़े रहते हैं।
हे वैश्य, फिर नरक से निकलकर बहुत दिनों तक स्थावर योनि को प्राप्त होकर वे क्रूर सैकड़ों तिर्यक योनि में जाते हैं। फिर प्राणियों के हिंसक व्यक्ति जन्मांध, दरिद्र, काने, कुबड़े, लंगड़े और अंगहीन का जन्म पाते हैं। इसलिए हे वैश्य, दोनों लोकों में सुख चाहने वाले मनुष्यों को मन, क्रम, वाणी से दूसरे से कभी द्रोह नहीं करना चाहिए। हिंसक लोगों को दोनों लोक में सुख नहीं मिलता। जो किसी प्राणी की हत्या नहीं करते, उनको कहीं भी डर नहीं सताता। जिस तरह सीधी और टेढ़ी बहने वाली नदियां समुद्र में जाकर मिल जाती है, उसी तरह से सभी धर्म दृढ़ रूप से अहिंसा में प्रवेश करते हैं। हे वैश्य श्रेष्ठ, जो प्राणियों को अभयदान देता है, वह सब तीर्थों में स्नान कर लेने और सब यज्ञों में दीक्षा पाने का फल प्राप्त कर लेते हैं। हे वैश्य, जो लोग अपने अपने वर्ण अनुसार शास्त्रोक्त धर्म का पालन करते हैं, वे यमलोक में नहीं जाते। ब्रह्मचारी, गृहस्थ, वानप्रस्थ और संन्यासी सभी अपने अपने धर्म में विलीन होकर स्वर्ग में निवास करते हैं। जो इष्टापूर्त नित्य पंच यज्ञ करते हैं तथा सदैव दया करते हैं, वे यमलोक में नहीं जाते। जो ब्रह्मचारी हैं, वेद पाठी हैं, नित्य अग्निहोत्र करते हैं, वे स्वर्गगामी होते हैं। दीन वचन नहीं बोलने वाले शूरवीर जो संग्राम में लड़ाई में मरते हैं, वे सूर्य लोक में जाकर स्वर्ग में सुख भोगते हैं। हे वेश्य, लंगड़े, लूले, बाल, वृद्ध, अनाथ स्त्री, शरणार्थी, ब्राह्मण, गरीबों का पालन पोषण करने वाले लोग स्वर्ग से कभी नीचे नहीं गिरते। वे हमेशा स्वर्ग में आनंद सुख ही भोगते हैं। कीचड़ में फंसी गाय को तथा ऋषि ब्राह्मण का कल्याण करने वाले, गाय को हरा चारा खिलाने वाले, गाय की सेवा करने वाले, गाय की पीठ पर न चढ़ने वाले हमेशा स्वर्ग में ही जाते हैं। जहाँ गाय जल पीती हो वहाँ जल की होदी बनवाएं तथा बावड़ी, कुआं, तालाब, प्याऊ आदि खुदवाने चाहिए, जिनमें जलचर थलचर प्राणी इच्छापूर्वक जल पीते हैं। उनसे उनका असीमित धर्म बढ़ता है और वे बिना यमलोक को देखे अक्षय स्वर्ग को पाते हैं, क्योंकि जल ही सबका प्राण दान है। पीपल, नीम, बरगद के एक एक केथ, बैल, आंवले के तीन तीन, आम के पांच, इमली के दस पेड़ जो लगवाते हैं, वे कभी नरक में नहीं जाते। दस कुपुत्रों की अपेक्षा पांच वृक्ष लगवाने श्रेष्ठ हैं, क्योंकि वे पुत्र रूपी वृक्ष अपने पत्ते, फूल, फल, मूल से पितरों को तृप्त करते हैं। उन स्त्री पुरुषों को अग्नि में अग्निहोत्र करने की आवश्यकता नहीं जिन्होंने मार्ग में छायादार वृक्ष लगवाए हैं। जो स्त्री पुरुष छायादार वृक्ष लगवाते हैं, वे दानी तथा सदैव आनंद करने वाले होते हैं।
अच्छी छाया वाले फल और फूलों से पूर्ण मार्ग में लगाए हुए पेड़ों को जो मूर्ख लोग काटते हैं, वे बहुत समय तक नरक की पीड़ा के दुख को भोगते हैं। हे वेश्य, जहाँ तुलसी का वन रहता है वह घर तीर्थ के समान है, वहाँ यम के दूत नहीं जाते। तुलसी के लगाने वाले तथा उनके पितरेश्वर उसकी सुगंध से देवलोक में उतने ही हजार वर्ष तक वास करते हैं जितने की बीज और दल उनमें होते हैं। नर्मदा दर्शन करने, गंगा स्नान करने तथा तुलसी का दर्शन, इन तीनों का पुण्य बराबर है। तुलसी की सेवा करने, सींचने, दर्शन करने, स्पर्श करने से वाणी, मन तथा शरीर में उत्पन्न पाप नष्ट हो जाते हैं। हे वेश्यवर, प्रत्येक पक्ष में द्वादशी के दिन ब्रह्मा आदि देवता भी तुलसी की पूजा करते हैं। रत्न, सोना, फूल तथा मोती ये तुलसी की समानता नहीं कर सकते, क्योंकि इनके दान से सोलह गुना तुलसी पत्र का दान है। जो फल हजार आम तथा सौ पीपल के वृक्ष लगाने से मिलता है, वही फल तुलसी के केवल एक पेड़ लगाने से ही प्राप्त हो जाता है। जो तुलसी की मंजरी से हरि की पूजा करते हैं वह गर्भ में कभी नहीं आते। हे वेश्य, जो मनुष्य स्वयं प्राकट्य हुई शिवलिंग की या स्फटिक के रत्न की, लिंग की या पार्थिव के लिंग की, कहीं तीर्थ में, पर्वत पर या वन में स्थापित की हुई शिवलिंग की पूजा करते हैं और जो सदैव ओम नमः शिवाय इस मंत्र का जाप करते हैं अथवा प्रसंग से, श्रद्धा से, अभिमान से या लोभ से महादेव जी की सेवा पूजा करते हैं, उन्हें कभी यमराज के दर्शन नहीं होते। शिव जी के भक्त शिव जी की पूजा में लीन होकर शिवलोक में चौदह इंद्र तक आनंद सुख भोगते हैं। हे वैश्य, शिव पूजन के समान पुण्य देने वाला, सब पापों को नष्ट करने वाला तथा सब कीर्ति को देने वाला तीनों लोकों में कोई दूसरा कर्म नहीं। शिव भक्त जो जनार्दन भगवान से वैर करता है वह निसंदेह नरक में जाता है। शिव जी का कैसा भी धन, अन्न, फल, जल क्यों न हो, उसे ग्रहण न करें और न कभी शिव निर्माल्य का उल्लंघन करें। उसे किसी गड्ढे, कुएं आदि में डाल देना चाहिए। जो मनुष्य लोभ या मोहवश होकर मक्खी के पैर के समान भी शिव द्रव्य लेता है, वह कल्प तक नरक में दुख भोगता है। जो तृण, काठ या पत्थर का ब्रह्मा, विष्णु अथवा महादेव जी का मंदिर या मठ बनवाते हैं, वे मनुष्य इन देवताओं के लोक में बहुत समय तक आनंद सुख भोगते हैं। हे वैश्य, जो लोग धर्मशाला, गौशाला, सन्यासियों के लिए विश्राम स्थल, ब्राह्मणों के लिए घर, गरीब दुखियों के लिए कुटिया बना कर के देते हैं, वे लोग इंद्र के भवन में सुख भोगते हैं। इन स्थानों के जीर्णोद्धार कराने का भी दुगना फल प्राप्त होता है। जो इनको तोड़ता है वह अवश्य घोर नरक में जाता है। जो मनुष्य लोभवश देवता, ब्राह्मण या सन्यासी के मठ पर अधिकार कर लेता है, उसे सब धर्मों से बहिष्कृत कर देना चाहिए। जो मठ के पत्र, पुष्प, फल, अन्न आदि द्रव्य का भक्षण करता है, उसके पुत्र, कुल, बंधु बांधव इक्कीस नरक में दुख भोगते हैं। सूर्य, चंडी का विष्णु, गणेश आदि देवता का द्रव्य भक्षण न करें। मठाधीशों के अन्न का भोजन आदि भी नहीं करना चाहिए। यदि भोजन करता है तो उसे चांद्रायन व्रत करना चाहिए, तभी वह इस दोष से दूर हो सकता है। मठाधिकारी को स्पर्श करने पर वस्त्र सहित जल में गोता लगावें। ब्रह्मा, विष्णु, शिव की पूजा के लिए जो बगीचा आदि लगवाते हैं, वे मरने के बाद देवलोक में वास करते हैं। जो मनुष्य सदैव पिता, माता, देवता और अतिथियों की सेवा करते हैं, वे प्रजापति के उत्तम लोक में जाते हैं। आइए आज हम माघ मास का नौवां अध्याय और नवे दिन की पुण्यफल देने वाली कथा को सुनेंगे। सबसे पहले हम नौवां अध्याय सुनेंगे। यमदूत विकुंडल से आगे बोला कि हे वेश्य, दोपहर काल में आया हुआ अतिथि, चाहे वह मूर्ख, पंडित, वेद पाठी या पापी कोई भी क्यों न हो, वह भ्रम के समान होता है। रास्ते से थके हुए ब्राह्मण अथवा भूखे प्यासे अपरिचित बटोही का जो अन्न जल के दान से उसे तृप्त करता है, वह गृहस्थ बहुत समय तक ब्रह्मलोक में आनंद सुख भोगता है। मध्याह्न या सायकाल के समय जिसके घर पर आया हुआ अतिथि निराश लौट जाता है, नहीं नहीं शब्द के सुनने के साथ लौटा हुआ अतिथि गृहस्थ के जीवन भर के इकट्ठे किए हुए पुण्यों को अपने साथ ले जाता है और अपने पापों को उन्हें सौंप जाता है। अतिथि के सत्कार के बराबर कोई दूसरी संपत्ति, बंधु, धन, धर्म आदि हितकारी नहीं है। हे वेश्य, अतिथि सत्कार के प्रभाव से जो राजा तथा मुनि लोग ब्रह्मलोक को गए हैं, उनका अब तक पतन नहीं हुआ है। हे वेश्य, अन्न दान करने वाला दैदीयमान विमान का उपभोग कर अमृत का पान करता है तथा स्वर्ग के सुख भोग कर पृथ्वी पर उत्तम कुल में जन्म लेता है और धर्मात्मा राजा होकर चिर आयु तथा नष्ट न होने वाले वंश को प्राप्त करता है, क्योंकि अन्न ही में सबके प्राण रहने से अन्न दान करने वाले को प्राणदाता कहा गया है। हे वेश्यवर, जब केशरीधर राजा स्वर्ग से निपतित हुआ, तब वैवस्वत देव ने दयापूर्वक उससे कहा था कि हे राजन, कर्म भूमि मृत्युलोक में जाकर यदि तुम फिर से स्वर्ग के इच्छुक हो तो अन्न दान करो। हे वेश्य, यह बात मैंने स्पष्ट धर्मराज जी के मुख से सुनी है।
ग्रीष्म ऋतु में जलदान करने वाला, हेमंत ऋतु में ईंधन का दान करने वाला और सदैव अन्न दान करने वाला यमराज के दुखों को नहीं पाता। जो मनुष्य छह महीने के अंदर ज्ञान व अज्ञान से छोटे बड़े और वाणी, मन आदि शरीर से किए हुए पापों का प्रायश्चित नहीं करता तो वह नरक भोगता है। जो प्रायश्चित करता है तो वह देवता और गंधर्वों से शोभित लोक को पाता है। हे वैश्य, जो मनुष्य वेद माता गायत्री या दूसरे वैदिक मंत्रों का जाप करता है और नित्य सुबह शाम अग्नि में हवन करते हैं, ऐसे विप्र अक्षय गति को प्राप्त होते हैं। जो नित्य व्रत का आचरण करने वाले, तीर्थों का सेवन करने वाले और जितेंद्रिय हैं, वे यमराज को नहीं देखते। नरक से बचने वाले को पराये अन्न की अभिरुचि छोड़ देनी चाहिए, क्योंकि जो जिसका अन्न खाता है वह उसका पाप भी खाता है। हे वैश्य, जो मनुष्य नित्य व्रती प्रातः काल स्नान करता है, उसके बाहरी तथा भीतरी सभी पाप नष्ट हो जाते हैं और वह नरक में नहीं जाता। जो लोग स्नान किए बिना भोजन करते हैं वे सदैव मल खाने वाले होते हैं। जो नित्य स्नान नहीं करते उनके पितर तथा देवता उनके विमुख हो जाते हैं, उन्हें पितृ दोष लगता है और वह नरक भोग कर नीच जाति तथा चांडाल योनि में जन्म लेते हैं। जो लोग माघ मास में पर्व के दिनों में जल में स्नान करते हैं वे न तो बुरी गति को प्राप्त होते हैं और न ही बुरी योनि में जन्म लेते हैं। उनके बुरे स्वप्न और दुष्ट चिंताएं भी सदैव निष्फल हो जाती है। हे वैश्य श्रेष्ठ, प्रातः काल से शुद्ध होकर मनुष्य माघ महीने में तिल, तिल पात्र, तिल कमल का दान देने से यमलोक में नहीं जाते। हे विकुंडल, पृथ्वी, सोना, गाय आदि सोलह महादान है। इनका दान करने वाला मनुष्य स्वर्ग लोक से नहीं लौटता। बुद्धिमान लोग पुण्यतिथियों में व्यतिपात और संक्रांति के दिन स्नान करके यदि कुछ भी दान करते हैं तो वे बुरी गति में नहीं जाते और संसार में गरीब कुल में कभी पैदा भी नहीं होते। हे वैश्यवर, सत्यवादी, मौनी, मधुर भाषी, अक्रोधी, क्षमाशील, नीतिमान, अनिंदक प्राणियों पर दया करने वाला, दूसरों के पापों को छुपाने वाला, पराये गुणों का वर्णन करने वाला, दूसरे के धन को न जाने वाला, इस तरह के लोग नरक का दुख नहीं भोगते। दूसरों की बुराई करने वाला, पापी तथा उनका साथ देने वाला, खोटे व कठोर वचन बोलने वाला, परोपकार न मानने वाला आदि लोगों की तीर्थ सेवन और तप से भी पापों से मुक्ति नहीं होती। ये लोग बहुत समय तक नरक का दुख भोगते हैं।
जितेंद्रिय और जिताहारी पृथ्वी के सब तीर्थों में स्नान करने से यमलोक में नहीं जाते। तीर्थ में न पाप करे, न किसी की जीविका करे। तीर्थ में दान लेना, धर्म की बिक्री करना भी छोड़ दे, क्योंकि तीर्थ में किए गए पाप बड़ी कठिनाई से दूर होते हैं। ऐसा पाप करने वाला मनुष्य नरक का गामी होता है। यमदूत विकुंडल से आगे बोला कि हे विकुंडल, हे वेश्यावर, बहुत से पाप करने वाला भी एक बार ही गंगा में स्नान करके शुद्ध हो जाता है, वह नरक में नहीं जाता। कोई भी व्रत, दान, तप, यज्ञ इत्यादि गंगा जल की एक बूंद के समान नहीं है। जो नीच मनुष्य गंगा जी को दूसरे तीर्थों के बराबर कहता है, वह रौरव नरक में जाता है। हे वेश्य, बैकुंठ से विष्णु भगवान के चरणों से गिरे हुए गंगा जल को महादेव जी ने अपने मस्तक पर सुशोभित किया है। गंगा नाम लेने से सौ योजन की दूरी पर रहने वाले लोग भी नरक में नहीं जाते। गंगा के समान नरक में जाने से बचाने वाला अन्य कोई उपाय नहीं है। पापों को भस्मीभूत करने के लिए गंगा में स्नान करना चाहिए। हे वेश्य, जो मनुष्य कीचड़ में धसी हुई गाय को निकालते हैं, रोगी की रक्षा करते हैं, गौशाला में मरते हैं तथा जिसने दान लेना छोड़ दिया है, वे लोग गगन में तारे बनकर चमकते हैं। प्रातःकाल स्नान करके जो नित्य प्रति सोलह प्राणायाम करते हैं, वह यमलोक को नहीं जाते। उनका भ्रूण हत्या का पाप भी विलीन हो जाता है। तप, व्रत व अन्य नियमों का पालन करने वाले का, हजार गाय का दान करने वाले का तथा एक माह तक कुशाग्र द्वारा गंगाजल पान करने वाले का फल सौ वर्ष प्राणायाम करने के बराबर जितना फल देता है। छोटे बड़े सभी पाप प्राणायाम से थोड़े ही समय में अवश्य मिट जाते हैं। हे वैश्य श्रेष्ठ, दूसरे की स्त्रियों को माता के समान देखने वाला तथा मन में भी जो पर स्त्री गमन की इच्छा नहीं करता, वह दोनों लोकों को अपने अधीन कर लेता है। इसलिए धर्मनिष्ठ को पर स्त्री गमन नहीं करना चाहिए। पर स्त्री गमन करने वाले इक्कीस मुख्य नरकों में जाते हैं। दूसरे के धन का लोभ मन में भी नहीं करने वाले स्वर्ग में जाते हैं। किसी भी कारण से क्रोध उत्पन्न होने पर क्रोध पर विजय पाने वाला पुरुष स्वर्ग को जीतने वाला होता है। जो माता पिता को देवता के समान आराधना करता है, वह अंतकाल प्राप्त होने पर यमलोक में नहीं जाता। जो गुरु की पूजा करते हैं, वे ब्रह्मलोक में जाकर पूजनीय योग्य हो जाते हैं। हे वैश्य, स्त्रियों को अपने शील की सदैव रक्षा करनी चाहिए। दुष्ट संगति में पड़कर शील भंग होने से वे यमलोक में जाती हैं। अपनी शील की रक्षा करने से ही स्त्रियां निसंदेह स्वर्ग को प्राप्त होती है।
जो वेदाभ्यास से शास्त्र, पुराण और संहिता पढ़ते, सुनते, सुनाते हैं तथा स्मृति का आख्यान करते हैं, धर्म उपदेश करते हैं तथा जो वेदांत शास्त्र में निपुण हैं, वे ही लोग पृथ्वी को धारण किए हुए हैं। जो शास्त्रीय ज्ञान से लोगों को उपदेश करके बंधन मुक्त करते हैं, वे पाप रहित होकर ब्रह्मलोक को जाते हैं, जहाँ पर देवता भी उनका पूजन करते हैं। यमदूत ने कहा कि हे वैश्यपुत्र, अब एक अनोखा रहस्य सुनो, जो धर्मराज से सम्मत तथा सब लोगों को अमरत्व लाभ कराने वाला है। मैं बिल्कुल सत्य कहता हूँ कि वैष्णव मनुष्य यमलोक के तथा यमदूत के कठिन दर्शन नहीं करते। यमुना के भ्राता यमराज ने अपने दूतों से आदर पूर्वक बार बार यही कहा है कि तुम लोग वैष्णवों को कभी मत पकड़ना, वे मेरा दर्शन न करें। जो दुराचारी, दुशील, पापी लोग भूल कर भी एक बार यदि केशव भगवान को याद करते हैं, वे पापों से छूट कर विष्णु भगवान के पद को प्राप्त होते हैं। जो बुद्धिमान मनुष्य वैष्णवों के सेवक हैं तथा वैष्णव जिस घर में भोजन करते हैं, उनको भी तुम लोग छोड़ देना, क्योंकि उनके संसर्ग से वे भी पापों से निर्मुक्त हो जाते हैं। वे मनुष्य यमराज की राजधानी यमपुरी में नहीं जाते। विष्णु में भक्ति न करने वाला ब्राह्मण संसार में चांडाल के समान देखा जाता है। वैष्णव चाहे नीच वर्ण का क्यों न हो, वह भी तीनों लोकों को शुद्ध करता है। माता पिता इन दोनों के कुल के घर में जब हरि भक्त पुत्र उत्पन्न होता है तो उनके नरक में पड़े हुए पितर लोग भी स्वर्ग में सुख भोगते हैं। वैष्णव भक्त के घर का अन्न ही सर्वोत्तम होता है। यदि वैष्णव के घर का अन्न न मिले तो जल पीकर ही रह जाना चाहिए। गोविंदाय नमो नमः इस मंत्र का जपता हुआ मरने वाला मनुष्य यम का दर्शन नहीं करता। हम लोग भी उनको नहीं देखते। जो अंग न्यास, मुद्रा, ऋषि, छंद तथा देवता सहित दीक्षा प्राप्त करके नियम पूर्वक ओम नमो भगवते वासुदेवाय इस बारह अक्षर अक्षर मंत्र का तथा ओम नमो नारायणाय इस आठ अक्षर मंत्र का जाप करते हैं, उनको देखने मात्र से ही ब्रह्म हत्यारे भी पवित्र होकर वैष्णव हो जाते हैं। वे शंख, चक्र, गदा धारण करके वनमाला से सुशोभित होकर ब्रह्मा की आयु पर्यंत विष्णु लोक में आनंद सुख भोगते हैं। जो हृदय में, सूर्य में, जल में, मूर्ति या स्थंडिल में हरि भगवान का पूजन करते हैं, वे मनुष्य विष्णु के श्रेष्ठ पद को प्राप्त होते हैं, इसमें कोई संदेह नहीं है।